हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग BSc nursing, B pharma, bachelor of occupational therapy BOT और bachelor of physiotherapy BPT entrance test, ये 2020 में तो पहले जब ये एग्ज़ाम हुआ तो बीएचयू का है। ये देख लीजिए, institute of medical science Banaras Hindu university कहाँ का है, बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का। जो ये entrance exam, एक entrance exam होता है और आप ये चार कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। तो अभी ये लेटेस्ट न्यूज़ 2021 के लिए क्या है, 2021 के लिए इसमें से सिर्फ Bscnursing की बात, ये अभी जो न्यूज़ है Bscnursing की है, और जो इतने कोर्स हैं ये तो अभी उसमें नाम लिया नहीं गया, ओनली Bscnursing का नाम लिया गया कि अब क्या होगा, अब NEET के थ्रू होगा। 2020 में NEET के थ्रू Bscnursing में आपका entrance exams होगा, जो बीएचयू में थी, बीएचयू में जो Bscnursing जो स्टूडेंट करते थे, इस फॉर्म, ये फॉर्म अप्लाई कर सक-, करके और ये सभी entrance exams क्वालिफाई करके ये सभी कोर्स करते थे। तो चलिए देखते हैं कि अब बीएचयू की वेबसाइट पे जो अभी की लेटेस्ट न्यूज़ है ये क्या है। तो ये बीएचयू की वेबसाइट है, आप खुद चेक कर सकते हैं। आप ये डालिए ना B H U dot A C dot in, जैसे ही आप डालेंगे ये पेज आपका ओपन होगा। इस पेज पे आपको जैसे नीचे स्लाइड करेंगे, नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, आपको ये दिखेगा। क्या दिखेगा, बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो Bscnursing का entrance exams है, ये अब कैसे होगा, ये NEET के थ्रू होगा। तो ये आपका नोटिफिकेशन देखिए, ये चल रहा है साइड में। अभी जैसे आपका चलता रहेगा, जैसे आप ओपन करेंगे एकदम जस्ट ऊपर ही आता है कि आप Bscnursing किसके थ्रू करेंगे। तो अभी चलिए देखते हैं। तो ये देखिए आपका फर्स्ट पे ही लिखा है क्या, फर्स्ट पे ही आपको इस पे क्लिक करना। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ये ऊपर चला जाएगा। मान लीजिए ऊपर चला जाता है तो मोर न्यूज़, ये जो आपका है मोर न्यूज़ पे ओके कर लीजिए। मोर न्यूज़ पे जैसे ही आप ओके, ओके करेंगे, पहला ही, पहले ही लाइन देखिए ये क्या लिखा है, admission to Bscnursing 2021 through UG NEET, जो अंडर ग्रेजुएट NEET का entrance exams होता है, जिसके through M B B S, M B B S, B M S, B H M S, B D S, फिर वेटनरी में आपका entrance exams क्वालिफाई करने के बाद आपका कोर्स में एडमिशन होता है। उसी के थ्रू अब ये जो बीएचयू की Bscnursing की सीटें हैं अब ये भी फिलअप किए जाएंगी। आप इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ये पेज खुलेगा। इस पेज पे आपको क्या लिखा है आप आसानी से पढ़ भी सकते हैं। Candidate who are interested to join Bscnursing course 2021, Bscnursing का कोर्स जो 2021 में करना चाहते हैं, कहाँ से, किस यूनिवर्सिटी से, किस इंस्टीट्यूट से, institute of medical science Banaras Hindu university BHU से, बीएचयू से जो स्टूडेंट Bscnursing का कोर्स करना चाहते हैं should apply through UG NEET, उन सभी स्टूडेंट को NEET देना पड़ेगा, NEET का entrance exams देना पड़ेगा 2021 में। जो अभी तो ये अभी तो एक अगस्त को NEET होने वाला है, लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि NEET एक अगस्त को ही होगा। एक अगस्त अभी पोस्टपोन्ड होगा, A U G U S T August postponed होगा, आगे होगा, तो लास्ट अगस्त भी जा सकता है। तो अभी तो कंफर्म नहीं है, जैसे कंफर्म होगा तुरंत चैनल पे आपको बताया जाएगा। तो आप पढ़ाई तो शुरू कर दीजिए। अब तो क्या करना पड़ेगा, BHU में अगर एडमिशन लेना है तो आपको NEET के लिए NCERT पूरा कंफर्म क्लियर करना पड़ेगा। अभी काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछेंगे क्या K G M U B S K G M U हो गया, लखनऊ हो गया, फिर आपका G S B M Kanpur हो गया, G S B M Kanpur, C P net, C P N E T Saifai में जो है, या फिर झांसी में जो है, और जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं, क्या सभी NEET के थ्रू हो जाएंगे? तो अभी तो ऐसा हंड्रेड परसेंट कुछ कोई कह नहीं सकता कि हो जाएंगे, और ऐसा होगा भी नहीं, हमें तो नहीं लगता कि हो जाएगा। ये C P net, Saifai Etawah, फिर के जी एम यू या फिर G S B M Kanpur. अभी NEET के एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे तभी हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा कि कौन कौन से university BSc nursing NEET के थ्रू होगा।
हाँ, यह है कि अभी G S B M Kanpur या फिर C P net Saifai Etawah या फिर के जी एम यू NEET के थ्रू नहीं होंगे। तो NEET के थ्रू होंगे भी तो वेबसाइट पे आएगा, तुरंत आपको तुरंत जानकारी दी जाएगी। तो अभी BHU की न्यूज़ है, तो अभी आप यही समझिएगा। और काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछेंगे कि क्या एप्लीकेशन फॉर्म NEET का अगर हम डालते हैं तो कितने नंबर पे Bscnursing BHU में मिल सकता है। तो आप ये समझिए 180 क्वेश्चन NEET में आते हैं, physics Chemistry biology तीन ही सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 180 क्वेश्चन टोटल होते हैं, 720 मार्क टोटल होते हैं। तो आपके ये समझिए कि चार सौ, चार सौ, चार सौ से लेके 450 नंबर तक होने चाहिए। मीन्स क्वेश्चन नंबर कितने सही करने हैं, तो ये समझिए एक सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस क्वेश्चन अगर आप सही करेंगे तो आपका हो जाएगा सिलेक्शन। तो 110 से लेके 120 क्वेश्चन आपको सही करने पड़ेंगे। इसी के बीच में 100 प्लस क्वेश्चन आप सही करेंगे तो आसानी से आपका एडमिशन हो जाएगा। तो ये न्यूज़ थी, और जैसे ही न्यूज़ कोई और यूनिवर्सिटी की आती है तो तुरंत आपको जानकारी दी जाएगी। तो प्लीज़ आप लोग एक बार चैनल पे मेरे ज़रूर विजिट करें। चैनल का नेम क्या है, S E A T seat I N seat N double E T seat in NEET channel, जिस पे मैं पूरी एन सी ई आर टी का, एन सी ई आर टी का तो मैं क्वेश्चन ही कराता हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर, अ, मेरे चैनल पे जाइए, देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थ्योरी कॉन्सेप्ट काफ़ी मैं जो एंड गेम सीरीज है काफ़ी प्लेलिस्ट बनी हुई है जो हंड्रेड परसेंट क्या है एन सी ई आर टी बेस है। तो ऐसे तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। बट क्या होता है ना, तो आ, अगर BHU का फॉर्म कैसे क्या होता, पहले क्या लेवल थोड़ा डाउन रहता था क्वेश्चन का, अब NEET के थ्रू होगा तो एन सी ई आर टी अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। 100 क्वेश्चन का मतलब क्या होता है जानते हैं, 100 क्वेश्चन सही करने का मतलब आपको एन सी ई आर टी एकदम लाइन टू लाइन रटी होनी चाहिए। physics Chemistry biology सरफेस पे या न्यूमेरिकल भी, वहाँ तो न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं। पहले BHU में क्या होता था, न्यूमेरिकल मान लीजिए 25 क्वेश्चन physics से आने हैं तो 6 से 7 क्वेश्चन क्या था न्यूमेरिकल था और सभी थ्योरी बेस।
अब क्या है, अब 45 क्वेश्चन physics के आते हैं NEET में, तो में कितने क्वेश्चन थर्टी, थर्टी ये समझिए 33 क्वेश्चन न्यूमेरिकल ही रहते हैं। तो 15 क्वेश्चन समथिंग में आपके थ्योरी बेस होते हैं, ज़्यादातर न्यूमेरिकल ही होते हैं। तो फिर अब थोड़ा टफ रहेगा, तो इसी बेस पे। तो चलिए, जैसे ही कोई न्यूज़ आती है तुरंत आपको तुरंत सूचित किया जाएगा। Thank you.